अगर आपकी कोई मननत पूरी न हो रही हो या फिर तमाम प्रयासों के बावजूद आपको करियर में सफलता न मिल रही हो या व्यक्तिगत जीवन में परेशानी चल रही हो. मसलन कोई भी दिक्कत हो तो परेशान होने के बजाए अब की सावन सुमवार का व्रत करके यहां बताई गई व्रत कथा का पाठ करें. मान्यता है कि सावन सोमवार के दिन अगर वरत रखकर इस कथा का पाठ किया जाए तो जातकों की मन्चाही मुराद पूरी हो जाती है एक साहुकार था जो भगवान शिव का अनन्य भक्त था उसके पास धंधाने किसी भी चीज की कमी नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी और वह इसी कामना को लेकर रोज शिवजी के मंदिर जाकर दीपक जलाता था उसके इस भक्तिभाव को देखकर एक दिन माता पारवती ने शिवजी से कहा कि प्रभु यह साहुकार आपका अनन्य भक्त है इसको किसी बात का कष्ट है तो आपको उसे अवश्य दूर करना चाहिए शिवजी बोले कि है पारवती इस साहुकार के पास पुत्र नहीं है यह इसी से दूख ही रहता है माता पारवती कहती है कि है इश्वर कृपा करके इसे पुत्र का वर्दान दे दीजिए तब भोले नाथ ने कहा कि है पारवती साहुकार के भाग्य में पुत्र का योग नहीं है ऐसे में अगर इसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान मिल भी गया तो वह केवल बारा वर्ष की आयू तक ही जीवित रहेगा यह सुनने के बाद भी माता पारवती ने कहा कि हे प्रभु आपको इस साहुकार को पुत्र का वर्देना ही होगा अन्यथा भक्त क्यों आपकी सेवा पूजा करेंगे माता के बार-बार कहने से भोलेनाथ ने साहुकार को पुत्र का वर्दान दिया लेकिन यह भी कहा कि वह केवल बारा वर्ष तक ही जीवित रहेगा साहुकार यह सारी बाते सुन रहा था इसलिए उसे न तो खुशी हुई और नहीं दुख्ष वह पहले की ही तरह भोलेनाथ की पूजार्चना करता रहा उधर सेठानी गर्भवती हुई और नवे महीने उसे सुन्दर से बालक की प्राप्ती हुई परिवार में खूब हर्शोलास मनाया गया लेकिन साहुकार पहले ही की तरह रहा और उसने बालक की बारा वर्ष की आयू का जिक्र किसी से भी नहीं किया जब बालक ग्यारा वर्ष की आयू हो गई तो एक दिन साहुकार की सेठानी ने बालक के विवाह के लिए कहा तो साहुकार ने कहा कि वह अभी बालक को पढ़ने के लिए काशी जी भेजेगा इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बुलाया और कहा कि इसे काशी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस भी स्थान पर रुखना वहां यग्य करते और ब्राहमनों को भोजन कराते हुए आगे बढ़ना उन्होंने भी इसी तरह करते हुए जा रहे थे कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवाह था जिससे उसका विवाह होना था वह एक आखसे काना था तो उसके पिता ने जब अती सुंदर साहुकार के बेटे को देखा तो उनके मन में आया कि क्यों न इसे ही घोड़ी पर बिठाकर शादी के सारे कारिय संपन करा लिये जाएं तो उन्होंने मामा से बात की और कहा कि इसके बदले में वह अथा धन देंगे तो वह भी राजी हो गए इसके बाद साहुकार का बेटा विवाह की बेदी पर बैठा और जब विवाह कार्य संपन हो गए तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुन्दरी के पल्ले पर लिखा की तेरा विवाह तो मेरे साथ हुआ लेकिन जिस राजकुमार के साथ भेजेंगे वह तो एक आख का इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी के लिए चला गया। उधर जब राजकुमार ने अपनी चुनरी पर यह लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया। तो राजा ने भी अपनी पुत्री को बारात के साथ विदा नहीं किया। बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजे के प्राण निकल चुके थे। तब ही उन्हें पता चलता है कि यह तो भोले नाथ के आर्शिवाद से जन्मा साहुकार का पुत्र है। तब माता पारवती कहती हैं कि हे स्वामी इसे जीवित कर दें, अन्यथा रोते रोते इसके माता पिता के प्राण निकल जाएंगे। तब भोले नाथ ने कहा कि हे पारवती इसकी आयू इतनी ही थी सो वह भोग चुका। लेकिन मा के बार-बार आगरह करने पर भोले नाथ ने उसे जीवित कर दिया। लड़का उमनम शिवाय करते हुए जी उठा और मामा भाजे दोनों ने इश्वर को धन्यवाद दिया और अपनी नगरी की ओर लोटे। रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ बहुत सारे धन्धाने के साथ विदा किया। उधर साहुकार और उसकी पतनी छट पर बैठे थे। उन्होंने यह प्रण कर रखा था कि यदि उनका पुत्र सकुषल न लोटा तो वह छट से कूद कर अपने प्राण त्याग देंगे। तभी लड़के के मामा ने आकर साहुकार के बेटे और बहु के आने का समाचार सुनाया लेकिन वे नहीं माने तो मामा ने शपत पूर्वक कहा तब तो दोनों को विश्वास हो गया और दोनों ने अपने बेटेभु का स्वागत किया। उसी राद साहुकार को स्वपन ने शिवजी ने दर्शन दिया और कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसन्न हुआ। इसी प्रकार जो भी व्यक्ति इस कथा को पढ़ेगा या सुनेगा उसके समस्त दूख हदूर हो जाएंगे और मनोवांचित सभी कामनाओं की पूर्ती होगी। ऐसे ही नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें।